Welcome again to Mata Savitri kitchen. Aaj maj apke sath dal makhani की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। दाल मखनी बनाने के लिए मैंने साबुत उड़द की दाल ले ली है, छिलके वाली। इसको रात भर भिगो के रख दिया था मैंने। अगर आप इसे रात भर भिगोना नहीं चाहते हैं तो पाँच से छः घंटे इसे भिगो के छोड़ दें। ये फूल कर ऐसा हो जाएगा। ये देखिए इसका कलर थोड़ा ग्रीनिश टाइप का हो गया है। एक कप मैंने उड़द दाल लिया है और मैंने वन फोर्थ कप लिया है राजमा। इसे भी भिगो के रख दिया था रात भर। अब दाल मखनी बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। इसके लिए देखिए मैंने एक कुकर गैस पे पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। कुकर ऑलरेडी गर्म हो चुका है। अब पंजाबियों का खाना हो और उसमें घी ना पड़े ऐसा तो हो नहीं सकता। तो मैंने एक चम्मच घी लिया है। घी आप कम और ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से। मैंने एक चम्मच ही घी लिया है। घी मेल्ट हो चुका है। अब इसमें जो मैंने दाल भिगोई थी और राजमा भिगोया था दोनों को ऐड कर दूंगी एक साथ और इनको चला देंगे हम, हल्का हल्के हाथों से मिला देंगे अच्छे से। सर्दियों का समय है, दाल मखनी बहुत ही अच्छी रेसिपी है, बहुत टेस्टी रेसिपी, आप इसे कभी बना सकते हैं। तो देखिए मैंने एक ग्लास से ऊपर पानी यूज़ किया है, जितना आपको चाहिए दालों को पकाने के लिए। अच्छे से दालें दालें अच्छे से गल जानी चाहिए। ये देखिए मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर लिया है और ये दो चम्मच मैंने चना दाल लिया है। चना दाल को भिगोया नहीं था मैंने, ऐसे ही इसे वॉश करके अच्छे से ले लिया है। कुकर का ढक्कन बंद कर देते हैं। मीडियम टू लो फ्लेम पर हम इसे पकाएंगे। दाल गल जाने तक हमें इसे पकाना है। जितने टाइम में आपका दाल पके उतनी देर आप इसे पकाइए। कम से कम दस से पंद्रह मिनट तो लग ही जाएंगे। तब तक तड़के की तैयारी भी कर लेते हैं क्योंकि दाल हमारा पक चुका है। अब तड़के के लिए देखिए मैंने लहसुन ले लिए हैं, हरी मिर्च ले ली है, अदरक ले लिया है। इसका पेस्ट हम अलग से बनाएंगे। टमाटर लिया है तीन, इसकी प्यूरी मैं अलग से बनाऊंगी। और मैंने दो प्याज ले लिए हैं। प्याज ऑप्शनल है, आप ऐड कर भी सकते हैं, नहीं भी। और इसे हम बारीक कट कर लेंगे। तड़के के लिए देखिए मैंने गैस पे एक पैन ऑलरेडी रख दिया था गर्म होने के लिए। इसमें दो चम्मच मैंने बटर ऐड किया है और आप घी भी ऐड ले सकते हैं और ऑयल भी ले सकते हैं। मैंने बाकी घी लिया है। उसके बाद देखिए ये गर्म हो चुका है तो इसमें मैंने एक चम्मच जीरा लिया है। जीरा को तड़कने देंगे हम। फिर अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का जो हमने पेस्ट बनाया था क्रश टाइप का, इसे मैंने ऐड कर दिया है। फिर ये जो कटे हुए बारीक प्याज इसे ऐड करेंगे।
और इसको देखिए गोल्डन ब्राउन होने तक मैंने इसे फ्राई किया है अच्छे से। उसके बाद जो टोमेटो प्यूरी है हमने बना के रखी थी उसे ऐड करेंगे। टोमेटो प्यूरी बनाने के बाद इसमें हल्का सा नमक ऐड करेंगे ताकि टमाटर अच्छे से पक जाए। टमाटर का जो एक्स्ट्रा पानी है वो अच्छे से निकल जाए। टमाटर को इसे हम ढक के पकाएंगे ताकि छींटे ऊपर ना आए। टमाटर अच्छे से पक गया है, देखिए टमाटर पक गया है अच्छे से। इसमें हल्दी पाउडर ऐड किया, धनिया पाउडर ऐड किया, लाल मिर्च पाउडर, ये देगी पाउडर, देगी मिर्च पाउडर है जो सिर्फ कलर के लिए यूज़ कर रहे हैं हम, क्योंकि इसमें लाल मिर्च पाउडर, हरा मिर्च पाउडर सारा यूज़ किया है हमने, तो ज़्यादा मसाले इसमें चाहिए नहीं, ज़्यादा तीखा चाहिए नहीं। ज़्यादा तीखा चाहते हैं तो आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। फिर मैंने हल्का सा जीरा पाउडर ऐड किया है और ब्लैक पेपर पाउडर यूज़ किया है, क्योंकि Dal Makhani में दालों का टेस्ट ज़्यादा आता है, मसालों का टेस्ट कम आना चाहिए। तो ये देखिए मसालों को अच्छे से फ्राई कर लेंगे हम। थोड़ी थोड़ी मसाले मैंने ऐड किए हैं। नमक अपने हिसाब से ऐड कीजिएगा, जैसा आप नमक खाना पसंद करते हो। और ये मैं दाल इसमें ऐड कर दे रही हूँ जो बॉयल करके हमने रखा था। इसे आप बनाइए, मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कीजिए। और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो थम्स अप का बटन दबाइए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बगल में जो बेल आइकन उसे ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरे सारे नए वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। ये देखिए ये मथनी है, इससे हम इसे मैश कर देते हैं। आप चाहे तो कलछुल से भी मैश कर सकते हैं इसे। और इसमें कसूरी मेथी मैं ऐड कर रही हूँ, एक चम्मच क्रश करके मैंने कसूरी मेथी ऐड किया है। और इसमें एक उबाली आने तक इसे पकाएंगे हम। आप मुझे facebbok पे, Instagram पे, वहाँ भी फॉलो कीजिए। ये देखिए Dal Makhani हमारी तैयार हो गई है। अब इसे मैं सर्व कर ले रही हूँ। आप इसे रोटी, चावल, नान, पराठा किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। इसके ऊपर मैंने बटर ऐड किया है और थोड़ा
आइसक्रीम से मैंने इसे गार्निश कर दिया है। फिर से मिलते हैं अपने अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। स्वस्थ रहें और मस्त रहें। जय श्री राधे राधे।